आज मैं आपको महाराशनी खाना बनाने की A to Z प्रेपरेशन बताऊंगी पूरी की पूरी थाली बनाना बताऊंगी और महाराशनी खाना यकीन मानिए जिस तरहें बाकी कुजीन्स टेस्टी होते हैं इसका अपना ही एक अलग स्वाद होता है और ये खाने में इतना जादा टेस्टी होता है कि आपका पेट जरूर भर जाएगा लेकिन मन कभी नहीं भरेगा तो इस नए तरीके के खाने को वियंजन को बनाना सीखते हैं मेरे तरीके से घर में एक पार जरूर ट्राय करिए तो पूरी के पूरी प्रेपरेशन आपको दिखाऊंगी शुरुआत से कैसे मैंने इसे बनाया क्या-क्या तैयारी करी सबसे पहले ठीचा बनाने के लिए पांच मैंने हरी मिर्चे 15-20 करीब मैंने गार्लिक और 2-3 पीसे जिंजर के लिए हैं 20-25 मैंने इसमें करीब अता और उसमें मिलाया एक चमच नमक साथ ही में मैंने 1-4 टी-स्पून इसमें हींक का डाला है और ग्राउननेट ओयल मुफली का टेल दो चमच डालके कूटनी में अच्छे से कूट लिया आप इसमें 1-4 कप कुरियंडर भी डाल दिया है धनिया और डंडल समेट डाला है और ये देखे ठीचा बनके तयार है इसे आप रोटी पराठा के साथ बिल्कुल अचार की तरह खा सकते हैं और सबसियों के अंदर आप इसे तड़के में इस्तमाल कर सकते हैं बहुती गज सबस्वाद लगता है और ये साल भर तक खराब नहीं होता अच्छे से ऐल लगा के आप इसे फ्रिज में एट आट कंटेनर में रख सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं चलिए अब सूखा मसाला बनाने के लिए खोपरा लिया हमने सूखा वाला तिल लिये है एक कप और मुफ मुफली को हमने एक कप मुफली को अच्छे से रोस्ट कर लिया मुफली में क्या करती हूँ मुफली को सेक कर रखी लेती हूँ क्योंकि आए दिन मुफली काम आती ही रहती है तो इस थरीके से मुफली को सेक कर रख लिजे खराब भी नहीं होती और मिक्सी के अंदर मुफल तो तिल भी खराब नहीं होंगे और रेसिपी में तो काम आते ही रहते हैं तो चलिए अब हम जो तिल है इसका भी पाउडर बना लेते हैं तिल को न अच्छे से पाउडर बना लेजे मैं आपको अल्रीडी बता चिक्विण ग्रेवी में मैं कितना इस्तमाल करती हूं यह भी आप रोस्ट करके रख लीजे तो देखिए नारियल रूम टेंपरिचर पे भी कभी खराब नहीं होगा और इसका भी मैंने पाउडर बनाने के लिए मैंने लिए हैं आदा कप कुरिंडर सीट्स और उसमें मिलाया वन फूट कप तिल सेसमे सीट्स का तिल को और कुर भुन गया हैं लाल-लाल से हो गया है और कुरिंडर भी भुन गया है चलिए इसे एक प्लेट में निकाल के ढंडा करने रखते हैं ड्राय खोपरा लिया मैंने हाफ कप हम गौडा मसाला बना रहे हैं जो की स्पेशल महराश्ट्रिन गरम मसाला होता है और खोपरे को भी हमने अच्छे से रोस्ट करके देखिए ब्राउन कर लिया है चलिए ये भी जब अच्छे से बिल्कुल ब्राउन हो जाए ना बिल्कुल स्लो फ्रेम पी सीखना है क्योंकि खोपरा जलता बहुत है और अगर वो जादा जल जाए तो करवार रिस आता है गौडा मसाला के लिए अ इख चमच चाली मिची ऐक चमच चाली जीडा जाल ने के बार डेर चमच कलोग लॉटिक लॉच प Sum Quiz College of King Japanese Va friendships दो सिनिमन स्टिक्स के हमने डाल दिये हैं और चार हमने तेज पत्तर डाल दिये हैं अब इने भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यह हम महाराश्टन गरम मसाला बना रहे हैं यह साल भर तक रूम टेंपरिचर पे खराब नहीं होता है इसे ऑईल में थोड़े से मसालों को इस तरीके से फ्राइ किया जाता है और यकीन मानिये खाने में न यह बहुत टेस्टी होता है महाराश्टन खाने में यह डलता ही है अब हमने जो खोपरा और हमने जो तिल और हमने ताबुत वाला कुरियंडर सेका था वो भी मिक्स कर दिया और 15-20 कश्मीरी लाल मिर्चे औ अब यह जो सारे मसाले हैं देखें काफी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं आपको जलाना बिल्कुल नहीं है क्योंकि यह मसाले अगर जल जाते हैं तो कड़वा डेस्ट आता है खाने के अंदर बितल अलका सा रोस्ट करके अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच हल्दी पुरा भर के हींका हिंका और एक चमच नमक का इनको भी अच्छे से मिक्स कर लीजे Cash $ Platform धाया, ग ﷺ डालने से पहले। यह अपन करना हो उसके भी मिक्सी के जार्म ही डाल को ने पावडर. पावडर बना लीज़ेट उसके आप गर्म मसाला और महाराश्ट्रीन पावड़्यbn तो मीमीलम स्काइब करते हैं उसके हर महाराश्ट्रण रसेपी में होता ही होता है तो देखिए मैंने आपको ये बनाना बता दिया अब आप इसे अच्छे से quantity में बनाकर airtight container में रख दीजे ये खराब नहीं होगा room temperature पर अब हम बनाएंगे दाल की रेसिपी आधा कप मैंने sprouted moon और आधा कप मौठ दाल ली है ये brown color वाली जो होती है दोनों का अच्छे से soak करके मैंने रुमाल में बांध लिया था पूरी overnight और डल पे लटका दिया तो इनमें sprout आगा है अब इने अच्छे से sprout आने के बाद भी हमें पानी से धूना होता है अच्छे से देखिए wash कर लिया wash करने के बाद अब करेंगे क्या कि दो बड़े चमच म ठीचा बनाया था ना मिर्ची का उसमें से one fourth cup ठीचा लेके मैंने इसमें डाल दिया है सारका सारा ठीचा नहीं डाला है कि एवल one fourth cup ठीचा डाल दिया है तीन बारी कटे हुए प्यास डाल दिये हैं और अच्छे से मसालों को भून लेना है बहुत tasty डाल बनती है ये sprout की डा करके डाल दिये और अच्छे से दिखिए और चोड़ने तक मसाले को पका लिजे बहुत ही टेस्टी लगती है यकीन मानिए मुझे तो बहुत पसंद है इसमें मैंने तिल का पाउडर भी डाल दिया जो मैंने आपको इनीशली बताया था मुफली तिल कोकोनट का पाउडर बन मिर्ची पाउडर आदी चमच हल्दी और एक चमच कुरियंडर पाउडर का मिक्स करती है गरम मसाला हाफ टीस्पून जो हमने गौड़ा मसाला डाला था ना बनाया था वो डाल दीजे नहीं तो अगर आपके पैस घर में कोई गरम मसाला रेड़ी है तो वो आप इसमें की डिफरिंटेस्ट होता है इस दाल का यह बनके बहुत अच्छी लगती है आपने मिसल पाउड तो खाया होगा लेकिन मिसल पाउड साही थोड़ी अलग पाणि ऑने और डाल दिया है थोड़ी सी यह व्या पतली होती है अब धहक के अच्छे से ओईल रिलीज होने तक मसा अब भौप कर लिया है मसाले ने आप जो हमने पात्ता ना ना पर जoca़ोगी ना काफी पानी भॉच दाल को अगया दें मिनिट डालक के अगय लख़यों chuck को थाकते हैं पितला बनाने के 2 बिलाने के 10 मिनिट ने पत्में तो अच्छे से इनफ पानी डाल के दो बड़े चमच थेचा चत्नी जो बनाए ती अदी चमच हल्दी और एक चमच नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजेए यह पितला जो होता है ना पराटो के साथ खाया जासकता है चापाती के साथ लिए बहुत टेस्टी लगता है पु ठेचा डाल दिया एक चमच कश्मीरी लाल मुचीट पाउडर डालने के बाद गौडा मसाला दो चमच मैने इसमें डाल दिया ये ना हो तो गरम मसाला आप इसके अंदर आधी चमच डाल सकते हैं साथी में बारी कटे हुए दो प्यास डाल के मिक्स कर लीजे प्यास जो है इसमें आपको जादा पकाने की जरूरत नहीं है बहुत ही क्विक सी रेसिपी है प्यास इंस्टिंटली बस मसाले में मिक्स होते ही पक जाते हैं अब प्यास डालने के बाद इसमें बारी कटा हुआ बहुत सारा धनिया डाल दीजिए करीब वन पोट कप हाफ कप तक और थोड़ा सा पानी डालके मसालों को पका लेजिए बिल्कुल हलका सा दो चुटकी नमक मैंने इस मसाले के लिए मिलाया है पितला में अल्रेडी नमक है तो चलिए जो रेडी हमने पितला बनाया था घोल वो डालके आपको कंटिनेसली इसे विस्क से चलाया जाता है राजिस्तान में भी इस तरह की रेसिपी बनती है जिसको हम बेसनिया बोलते हैं आप शायद वाकिफ होंगे कई ही अलग-अलग स्टेट्स में बेसन को इस तर लगाने के लिए एक बड़ा चमच ऑईल का लिया उसमें आदी चमच राई डालके तड़काई और वन फोट टीस्पून हींग डालके इस पे तड़का मारते जिए अब ये खाने के लिए फटा फट इंस्टेंट जो बेसन की सजी है रेडी है पितला जाने के बाजी बनान और कॉंटुटी मिला सकते हैं जाधती का खाना है तो क्रश ग्राउंड नट इसके अंदर मैंने मुफली का पाउडर डाल दिया है आपको यादे दाल में मैंने तिलका डाला था और मेथी ची भाजी में मुफली की कूट डाली है एक चमच नमक एक चमच चीनी डालके और महराश्टन स्टाइल में मेठी ची भाजी है इसे तो आप घर में जरूर ट्राय करिए मजा आ जाएगा खाके और इसमें एक बंच मेती को अच्छे से वाश करके हमने पत्ते निकाल के थोड़ी डंठल समेथ काट लिया था और डाल दिया अब इसमें वन फोर्थ कप फ्रे देखिए नमक चीनी नीमबू और मुफली ने क्या चमतकार किया यह सबजी बनके इतनी गजब तयार हुई है चले जुआरी की भाकरी बना निकले मैंने पानी उबालिया उसमें एक चमच नमक डालके और दो कब जुआरी का फ्लावर डाल दिया है आटा डाल दिया है जव आप देखिए अपनी हिसाब से कंसिस्टेंसी को मैनेज करिए मैंने करीब एक लास पानी लिया था और उसमें धाई से तीन कब देखिए आटा अराम से चला गया है अब इसे हम घोटनी से देखिए आटे को गैस को मैंने बन कर दिया है और घोटनी से आटे को इस तरीके से लगाके आप तयार कर लिजे इसी तरीके से जवारी का भाकरी का आटा तयार होता है ठंडे अटे से अगर आप लगाएंगे तो रोटी अच्छी नहीं बिलेंगे देखिए अटा बिल्कुल रेडि आप इसे अच्छी से ना मत लीजे जितना आटे को मतेंगे अब गरम गरम वैसे तो आटे को मता जाता है traditionally आप gloves का इस्तमाल कर लिजे क्योंकि ठंडा होने के बाद आटा अच्छे से नहीं मतेगा रोटी आच्छी नहीं बनेगी यह देखिए मैंने अच्छे से थोड़ा थोड़ा करके क्योंकि आटा काफी गरम था तो मैंने थोड़ी थोड़ी कॉंटिटी में हर का से ठंडे पानी का चीटा देती हुए आटे को अच्छे से मत लिया है यह हम जवारी भाकरी बना रहे हैं चमतकारी बात यह है कि यह भाकरी एक महीने तक भी ट्रावलिंग में आप यूज कर सकते हैं ऐसा कहते हैं कि यह खराब नहीं हो थी कपड़े में लपेट कर एक-एक महीने जब पहले के लोग ट्रावलिंग पे निकलते थी तो जवारी भाकरी को अपने साथ लेके रखते थे और खाते रहते थे तो इस तरीके से जवारी भाकरी थोड़ी मैनत से बनती है लेकिन खाने में टेस्टी होती है काफी हेल्दी होती है डाइबिटीज में भी आप इसे यूज कर सकते हैं घर में पर्फेक्ट आटा लगा दिया ना एक दम एक पेडा लीजे छोटे अम्रूत के आकार का अब इसकी रोटी बहुत ही असानी से जैसे नॉर्मल आप ग्यों की रोटी बनाता है न बिल्कुल वैसे बना लेंगे देखिए बहुत इजी है जितना आटे को गरम पानी में अच्छ प्रेशर मत लगाई है वनना रोटी टूट चाएगी काफी नरम आता होता है देखिए अच्छे से रोटी बना ली है चलिए अब इस रोटी को सेक लेते हैं फटा फट तवे के उपर और अच्छे से राउंड करके कॉर्णर्स अगर फटे हैं तो उन्हें सील कर दीजे दे पर फटा फट तवे पर रोटी बड़ी कितनी बड़ी फूल चुकी है तो तवे इस तरीके से सेक सकते हैं आप बिल्कुल तवे पर सिक्के रेडी होगए तेके इतने हाटे में कितनी सारी रोटिया बनके तयार हो गई है चलिए इस ट्रौबरी शीकन मिनाने के एक कप मेंन इसको और फिक क्रश बना लीजे और हंकरज में मिला दीजे यह देखिए दाल जो है बिल्कुल बनके तयार है दस मिनिट के अंदर अच्छे से दाल गल चुकी है और अब धनिये से गानिश करिए और इसे सर्फ करिए यह दाल के साथ मैंने यह श्रीकन जो बनाया था स्ट् जल्दी से जल्दी ट्राइक करें देखिए थाली जो है वो बनके बिल्कुल तयार है आप घर में इस थाली को जरूर ट्राइक करें आपको बहुत जादा इसके लिए एप्रिसियेशन मिलेगा और मुझे भी बताईए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आपकी कमेंस का करते हैं चैनल को फॉलो कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक कर सकते हैं मेरी फ्यूचर रेसिपीज फटाफट देखने के लिए तो चलिए फटाफट सोच कर रहे हैं जल्दी से ट्राइक करिए घर में थांक्यू